Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। आज की इस वीडियो में हम practice set number three solve करने वाले हैं। देखिए, कल की वीडियो में हमने प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री को सॉल्व किया था, लेकिन टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से वहाँ पे साउंड में प्रॉब्लम आ रही है। कल मैं इसको देख नहीं पाई थी, उसके लिए आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगी। मुझे लगा कि आप सभी को समझ में नहीं आ रहा होगा, साउंड में प्रॉब्लम हो रही होगी, इसलिए मैं आप सभी के लिए ये वीडियो दोबारा से लेके आई हूँ। तो कल की वीडियो के लिए I am sorry. देखिए, हर संडे को हम प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। और इसका पीडीएफ भी हम अपने टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर देते हैं सुबह दस बजे, यानी संडे की सुबह दस बजे इसका पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाता है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का सेट नंबर थ्री है, इसका सॉल्यूशन वीडियो मैं आप सभी के लिए दोबारा से लेके आई हूँ। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। ये जो प्रैक्टिस सेट है ये आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपका उत्तराखंड पुलिस का एग्जाम है, उसके लिए ये महत्वपूर्ण है। देखिए, आपका सब इंस्पेक्टर, बंदी रक्षक, patwari व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु सभी परीक्षाओं हेतु ये प्रैक्टिस सेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड सिक्स पॉइंट वन के यानी छः हज़ार से ज़्यादा छः हज़ार एक सौ से ज़्यादा यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह दस बजे और शाम आठ बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा other important updates P D F यहीं पे शेयर की जाती है। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, रहीमन पुतरी श्याम मनहु जलज मधुकर लसै, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देखिए, इस पंक्ति में अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। देखिए, सबसे पहले अलंकार जान लेते हैं। अलंकार क्या है? अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण। अलंकार का शाब्दिक अर्थ है आभूषण। जिस प्रकार सोने के जो आभूषण होते हैं यानी स्वर्ण आभूषण से शरीर की शोभा बढ़ती है, और उसी प्रकार काव्य अलंकारों से काव्य की शोभा बढ़ती है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए, अलंकार जो होते हैं ये आपके तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है शब्दालंकार, शब्दालंकार होता है पहला। दूसरा है आपका अर्थालंकार, और तीसरा होता है आपका आधुनिक या आधुनिक एवं पाश्चात्य अलंकार। ये तीन प्रकार के अलंकार होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे डिटेल समझा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। हो सके तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो तीन प्रकार के आपके अलंकार होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और आधुनिक पाश्चात्य अलंकार। देखिए शब्दालंकार जो होता है ये शब्द पर आश्रित अलंकार है, अर्थालंकार अर्थ पर आश्रित अलंकार है और आधुनिक पाश्चात्य अलंकार जो है ये आधुनिक काल में पाश्चात्य साहित्य से आए अलंकार होते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, रहीमन पुतरी श्याम मनहु जलज मधुकर लसे, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो ये तो आपने बता दिया कि इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। अब इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है, इसका इसकी पहचान कैसे करेंगे, क्या इसके लक्षण हैं, तो ये पता होना चाहिए ना, तभी तो हम बता पाएंगे कि इसमें वाकई उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार जो है ये आपका अर्थालंकार का पार्ट होता है। ये अभी मैंने आपको बताया ना अर्थालंकार, तो इसका पार्ट होता है, इसका एक भाग होता है, अर्थालंकार का पार्ट होता है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। यानी कि जो अर्थ पर आश्रित अलंकार होते हैं इसको कहा जाता है अर्थालंकार, और ये एक भाग है उत्प्रेक्षा अलंकार अर्थ अलंकार का, ये ध्यान रखिएगा। देखिए इसके अलावा देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैं पॉइंट बता रही हूँ यहाँ पे, आप कैसे पहचान करोगे कि इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है? तो क्या होता है, जिस वाक्य में बोधक शब्द जिस वाक्य में बोधक शब्द मानो, मनु, मनहु, जानो, जनु और जनहु, जिस वाक्य में बोधक शब्द मानो, मनु, मनहु, जानो, जनु, जनहु ये होते हैं, तो ये होता है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। जिसमें जिस वाक्य में बोधक शब्द ये सब होते हैं ये उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। अब देखिए इस वाक्य में ध्यान से देखिए, इसमें क्या दिया है, मनहु दिया है, तो आपका ये हो गया उत्प्रेक्षा अलंकार। इस वाक्य में बोधक शब्द हो गया मनहु। आपको I think समझ में आ रहा होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम है। देखिए हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम है बंग महिला। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, चांदी का जूता मारना का अर्थ है, चांदी का जूता मारना का अर्थ होता है रिश्वत देना। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिंदी साहित्य के किस भाव को व्यभिचारी भाव कहा जाता है? तो देखिए हिंदी साहित्य का जो कि संचारी भाव होता है, हिंदी साहित्य का जो संचारी भाव होता है इसको कहा जाता है व्यभिचारी भाव। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंधा युग किसकी रचना है? देखिए अंधा युग रचना जो है ये है आपकी धर्मवीर भारती की। धर्मवीर भारती जो कि आपके आधुनिक हिंदी आधुनिक हिंदी के आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखक हैं, कवि हैं, नाटककार और सामाजिक विचारक थे ये। और ये देखिए एक समय के प्रख्यात साप्ताहिक पत्र, एक समय का प्रख्यात साप्ताहिक पत्र था आपका धर्म युग। ध्यान दीजिएगा, एक समय का सा, प्रख्यात साप्ताहिक पत्र था ये धर्मयुग, और इसके ये प्रधान संपादक भी थे धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती को पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। देखिए कब किया गया, ये क्वेश्चन बन सकता है आयोग के द्वारा कि धर्मवीर भारती को कब, किस वर्ष पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये किया गया है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, नाइनटीन सेवेंटी टू में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। इनका एक उपन्यास है, आपने सुना होगा शायद, गुनाहों का देवता। गुनाहों का देवता कहीं पढ़ा होगा आपने, गुनाहों का देवता इनका एक उपन्यास है। ये सदाबहार रचना मानी जाती है, इनकी ये सदाबहार रचना मानी जाती है। ये सारे पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, आगामी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। आपसे अगर आपने कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो इनको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। अगला देखिए, निम्न में से कौन पश्च स्वर है? देखिए पश्च स्वर क्या होते हैं? पश्च स्वर वो होते हैं जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ के पश्च भाग काम आता है। ध्यान दीजिएगा, जिन शब्दों के उच्चारण में जीभ का पीछे का भाग, पश्च भाग यानी पीछे का भाग काम करता है, ये होते हैं आपके पश्च स्वर। देखिए पश्च स्वर में पीछे के भाग का यूज जिसमें होता है, कौन कौन से स्वर होते हैं? एक तो होता है आपका आ, दूसरा होता है उ, फिर उ, ओ, औ, ये सब हो गए आपके पश्च स्वर। अब इसमें दिया है आपके आ, तो ये आपका हो गया पश्च स्वर। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर था इसमें। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में साहित्य का इतिहास सबसे पहले किसने लिखा था? देखिए हिंदी में साहित्य का जो इतिहास है ये सबसे पहले लिखा था शिव सिंह ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक भारत राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी बोली हिंदी की बोली है? पश्चिमी हिंदी की बोली पूछा है यहाँ पे आपका। देखिए कल की वीडियो में ये क्वेश्चन आपका गलत हुआ था, बघेली यहाँ पे बोला था मैंने, बघेली जो है ये पूर्वी होता है। एक कमेंट भी आ रहा था कि मैम बघेली तो पूर्वी होता है, तो मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देती हूँ। चलिए आज आपका डाउट क्लियर कर लेती हूँ। बघेली जो होता है ये आपका पूर्वी हिंदी की बोलियाँ हैं। पूर्वी हिंदी की बात करें, पूर्वी हिंदी में तीन बोलियाँ मानी जाती हैं। देखिएगा अब ये तीन बोलियाँ कौन सी है। पहला है आपका अवधी, यहाँ से आपको डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। पहला होता है अवधी, दूसरा होता है बघेली और तीसरा होता है तीसरा है छत्तीसगढ़ी, तीसरा है आपका छत्तीसगढ़ी। तो देखिए इन तीन तरह की पूर्वी हिंदी की बोलियां होती है, तीन तरीके के, ये आपको मैंने बता दी। अगर आपसे पूर्वी हिंदी से क्वेश्चन बनता है तो आपको ये तीनों याद रहने चाहिए, ये तीनों बोलियां आपको याद रहनी चाहिए। ये तीन पूर्वी हिंदी की बोलियां मानी जाती हैं। नोट डाउन कर लिया होगा आपने। अब बात करते हैं पश्चिमी की। तो देखिए पश्चिमी हिंदी की पांच प्रमुख बोलियां होती हैं। अब देखिए कौन कौन सी होती हैं पश्चिमी हिंदी की पांच बोलियां। पहला होता है आपका खड़ी बोली, इसको आप कौरवी बोली भी कह सकते हैं। दूसरा होता है आपका हरियाणवी, या इसका नाम बांगरू भी है, ध्यान दीजिएगा बांगरू, बांगरू भी लिखा आ सकता है। हरियाणवी तो आपको समझ में आता है ना, तो आयोग आपसे बांगरू भी कह सकता है, हरियाणवी को बांगरू भी कहा जाता है। तीसरा है आपका ब्रिज, ब्रज जो है ब्रज, ब्रुज नहीं ब्रज, तीसरा है आपका ब्रज भाषा। चौथा है आपका बुंदेली और पांचवा है आपका कन्नौजी। ये हो गए आपके पश्चिमी भा पश्चिमी हिंदी के पांच प्रमुख बोलियां। ये आपको ध्यान में रखना है, ये पांच बोलियां आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अब देखिए, अब आपका क्वेश्चन पूछा था पश्चिमी हिंदी की बोली बतानी है, तो इनमें से पश्चिमी हिंदी की बोली कौन कौन सी होगी? बुंदेली भी होगी, ब्रज भी होगी, कन्नौजी भी होगी, ये तीनों हो गई। लेकिन ये जो बघेली है ये पूर्वी बोली है, ध्यान दीजिएगा, बघेली है पूर्वी बोली। तो आपका ये हो गया क्वेश्चन जो है ये अलग तरीके से दिया है। यहाँ पे आपका पश्चिमी की जगह पूर्वी क्वेश्चन होना चाहिए था। निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी यानी यहाँ पे पूर्वी होना चाहिए, पूर्वी हिंदी की बोली है, तो ये हो जाता आपका बघेली, इसका करेक्ट आंसर होता बघेली। तो इसमें ये सारे आपके पश्चिमी बोली के हो गए और पूर्वी बघेली बघेली हो गया आपका पूर्वी, ये ध्यान दीजिएगा, आपको समझ आ गया होगा I think. अगला देखिएगा, आल्हा किस ऋतु में गाया जाता है? देखिए आल्हा जो है ये गाया जाता है आपका वर्षा ऋतु में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सखी वे मुझसे कह कर जाते किस कवि की काव्य पंक्ति है? तो देखिए ये काव्य पंक्ति है मैथिली शरण गुप्त की। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए मैथिली शरण गुप्त, इनका जन्म हुआ था तीन अगस्त अठारह सौ छियासी ईस्वी को चिरगांव चिरगांव में इनका जन्म हुआ था। चिरगांव जो कि आपके उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, ये ध्यान दीजिएगा। मैथिली शरण गुप्त हिंदी के प्रसिद्ध कवि थे, आप सभी को पता है। इसके अलावा देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास में वे खड़ी बोली के, अभी मैंने बताया ना आपको खड़ी बोली, तो देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास में खड़ी बोली के ये प्रथम महत्वपूर्ण कवि थे। खड़ी बोली जो कि आपके पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली में से एक है खड़ी बोली, ये ध्यान दीजिएगा पश्चिमी हिंदी की। तो ये खड़ी बोली के प्रथम महत्वपूर्ण कवि थे हिंदी साहित्य में। इन्हें साहित्य जगत में दद्दा, साहित्य जगत में इन्हें दद्दा के नाम से संबोधित किया जाता था। देखिए महात्मा गांधी जो है इन्हें राष्ट्रकवि, महात्मा गांधी ने इन्हें राष्ट्रकवि की पदवी भी दी थी। इनकी जयंती होती है तीन अगस्त को, अभी मैंने बताया आपको तीन अगस्त को, इसी दिन इनकी जयंती मनाई जाती है तीन अगस्त को। और हर वर्ष हर वर्ष कवि दिवस, ध्यान रखिएगा, हर वर्ष कवि दिवस मनाया जाता है इनकी जयंती को। इनकी जयंती होती है तीन अगस्त को। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि तीन अगस्त को किसकी जयंती पर कवि दिवस मनाया जाता है, किस तरीके से भी क्वेश्चन आयोग पूछ सकता है ना आपसे। तो ये मनाया जाता है मैथिली शरण गुप्त के जयंती को कवि दिवस के रूप में, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा देखिए नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी फोर में इन्हें पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया है, तो पुरस्कार और सम्मान भी इनको मिले हैं। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उन्नति में कौन सी संधि है? देखिए उन्नति में जो संधि है ये है आपकी व्यंजन संधि। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। व्यंजन संधि के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है इसे कहा जाता है व्यंजन संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह स्थान जहां पृथ्वी और आकाश मिलते हुए से दिखाई पड़े। ये स्थान है आपका क्षितिज स्थान। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। अगला देखिएगा गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। और आप सभी लोगों से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट रहेगा कि अपना स्कोर जो है ये आप ज़रूर टाइप कीजिएगा, भले ही आपको कम क्वेश्चन आ रहे हों या जितने भी क्वेश्चन आपको आ रहे हैं आपको टाइप करके सेंड करना है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अष्टछाप कवियों में प्रथम नियुक्त कीर्तनकार कवि कौन थे? देखिए अष्टछाप कवियों में प्रथम नियुक्त कीर्तनकार कवि थे आपके सूरदास। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा गया है? देखिए काशिका कहा गया है बनारस क्षेत्र की बोली को। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, काम का नाम बताने वाले शब्द को कहते हैं। काम का नाम बताने वाले शब्द को कहा जाता है क्रिया। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? वाच्य होते हैं आपके तीन प्रकार के। देखिए वाच्य होते हैं, वाच्य क्या होते हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। क्रिया के जिस रूप में यह जाना जाए कि वाक्य में क्रिया का मुख्य संबंध कर्ता, कर्म या भाव से है तो वो कहलाते हैं आपके वाच्य। अब वाच्य जो होते हैं ये तीन प्रकार के तो होते हैं, ये बता दिया आंसर में मैंने, लेकिन कौन कौन से होते हैं ये भी तो पता होना चाहिए ना आपको, कौन कौन से, तब आप बता पाओगे वहाँ पे डिटेल में। अगर कोई क्वेश्चन डिटेल क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाता है तो तभी तो बता पाओगे। तो देखिए पहला जो प्रकार होता है ये होता है कर्तृवाच्य, दूसरा है आपका कर्मवाच्य और तीसरा होता है आपका भाववाच्य। ये तीन प्रकार के वाच्य होते हैं। ये तीनों नोट डाउन कर लीजिएगा, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछा जा सकता है आयोग के द्वारा। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शिव का विशेषण क्या होगा? देखिए शिव का विशेषण होता है शैव। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? उत्पत्ति के आधार पर बताना है शब्द के भेद। तो उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कुल चार भेद होते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, यौगिक शब्द कौन सा है? देखिए इनमें से यौगिक जो शब्द है ये है आपकी पाठशाला। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे। आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है, आपको समझ में तो आ रहा है ना? कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा। इससे देखिए आपके अगर कमेंट आते हैं तो इससे हमें पता चलता है कि आपको कितना समझ में आ रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, आपको कमेंट करते रहना है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी डैम को स्थानीय स्तर पर किस नाम से जाना जाता है? देखिए टिहरी डैम कई बार बता चुकी हूँ मैं ये क्वेश्चन आपको, इसको स्थानीय स्तर पर कहा जाता है सुमन सागर। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। स्थानीय नाम तो है इसका सुमन सागर, अगर आपसे इसका आधिकारिक नाम पूछ लिया जाए तो इसका आधिकारिक नाम है स्वामी रामतीर्थ सागर, स्वामी रामतीर्थ सागर। कल की वीडियो जो है ना वो आपके देखिए साउंड काफ़ी गंदा साउंड आ रहा था, मुझे लगा कि आपको शायद ठीक से समझ नहीं आ रहा होगा, तो मैंने ये दोबारा से ये वीडियो आप सभी के लिए लेके आई हूँ, तो कल के लिए माफ़ कर दीजिएगा, I am sorry. तो देखिए टिहरी डैम, टिहरी डैम जो है ये दो नदियों के संगम पर बना है। पहला नदी पहली नदी है भागीरथी और दूसरी है भिलंगना। भागीरथी और भिलंगना दो नदियों के संगम पर बना है टिहरी डैम। और ये बांध देखिए एशिया का सबसे ऊंचा बांध है, वह दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई अगर पूछी जाती है तो दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर इसकी ऊंचाई है। आपसे पूछा जा सकता है बताइए टिहरी डैम की ऊंचाई कितनी है, तो ये क्वेश्चन बन सकता है ना। तो आप सारे पॉइंट यहाँ पे क्लियर करते हुए चलिए। तो दो दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर इसकी ऊंचाई है टिहरी डैम की। बाद देखिए टिहरी बांध जो है इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है, ये क्वेश्चन भी बन सकता है। तो विद्युत उत्पादन होता है इससे चौबीस सौ मेगावाट का, चौबीस सौ मेगावाट विद्युत उत्पादन किया जाता है यहाँ पे। और देखिए टिहरी डैम जो है इसका डिज़ाइन बनाया था जेम्स ब्रून ने। तो इस तरीके के अगर आपका कोई भी क्वेश्चन आता है तो यहाँ पे आपको मैं डिटेल बता देती हूँ ना कि किस तरीके के क्वेश्चन आयोग द्वारा बन सकते हैं। तो आप उसके सामने कोई भी क्वेश्चन अगर रखा होता है तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, आपको अगर इसकी डिटेल नॉलेज है तो। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पद्मश्री पाने वाले उत्तराखंड के पहले वैज्ञानिक थे। देखिए पद्मश्री अवार्ड पाने वाले उत्तराखंड के पहले वैज्ञानिक ये थे नीलांबर पंत। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नीलांबर पंत जो कि आपके अल्मोड़ा के निवासी थे, अल्मोड़ा के निवासी हैं नीलांबर पंत और एक अंतरिक्ष वैज्ञानिक हैं ये। इन ये देखिए इसरो से जुड़े हुए थे, इसरो है ना, यहाँ से ये जुड़े हुए थे। इनके निर्देश निर्देशन में एस एल वी थ्री का सफल परीक्षण हुआ था।
देखिए आपके नीलांबर पंत जो हैं अंतरिक्ष वैज्ञानिक, इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। कब मिला ये क्वेश्चन भी बन सकता है, नाइनटीन एटी फोर, नोट कर लीजिएगा, नाइनटीन एटी फोर में इन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च उत्तराखंड उच्च शिक्षा निदेशालय स्थित है। उत्तराखंड उच्च शिक्षा निदेशालय स्थित है आपके हल्द्वानी में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर था। अगला देखिएगा, झेला पौणाई व अंडे कांडे किस जनजाति के नृत्य हैं? झेला पौणाई व अंडे कांडे ये नृत्य हैं जौनसारी जनजाति के। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि इनका लोक नृत्य कौन सा है, जौनसारी जनजाति का लोक नृत्य बताइए। तो इनका लोक नृत्य होता है वारदा, वारदा नाटी इसका इनका लोक नृत्य है, ये नोट डाउन कर लीजिएगा। और एक नृत्य और होता है जौनसार में जिसका नाम है हारुल नृत्य, हारुल नृत्य, या इसका नाम कहीं पे परात भी दिया हो सकता है। तो ये कौन सी जनजाति बताइए, हारुल या परात नृत्य कौन सी जनजाति करती है या कहाँ पे ये किया जाता है? तो ये किया जाता है जौनसार में, आपको पता होना चाहिए, जौनसारी लोग करते हैं इसको, जौनसार में हारुल या परात नृत्य किया जाता है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भतून मेला किस जनपद में लगता है? भतून मेला जो लगता है ये लगता है आपके रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राकत किस जनजाति का देवता है? राकत देवता है राजी जनजाति का। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए राजी जनजाति का प्रमुख देवता पूछा जाता है तो बागनाथ इनके प्रमुख देवता हैं राजी जनजाति के, और ये लोग गणनाथ, मलयनाथ, मल्लिकार्जुन देवी देवताओं की भी पूजा करते हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काचुला खर्क में कस्तूरी मृग, यहाँ पे मृग होना चाहिए, मिसप्रिंट हुआ है। देखिए कस्तूरी मृग, काचुला खर्क में कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र की स्थापना की गई। काचुला खर्क में कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र की जो स्थापना है ये की गई है नाइनटीन एटी टू में, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर था। कस्तूरी मृग को हिमालय का मस्क डियर कहा जाता है, आप सभी को पता है, हिमालय का मस्क डियर कहा जाता है इसको, और इसका वैज्ञानिक नाम होता है मास्कस काइसोगास्टर। मास्कस काइसोगास्टर इसका वैज्ञानिक नाम है। राज्य में कस्तूरी मृग की चार प्रजातियां पाई जाती हैं, ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा देखिए कस्तूरी मृग को संरक्षण प्रदान करने के लिए कस्तूरी मृग को संरक्षित करने के लिए या इन्हें संरक्षण प्रदान करने के लिए नाइनटीन सेवेंटी टू में केदारनाथ वन्य जीव विहार के अंतर्गत कस्तूरी मृग विहार की स्थापना की गई। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बताए जाते हैं गाइस, तो आप नोट डाउन जरूर कीजिएगा इनको, आपके आगामी एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। देखिए आपका पुलिस, उत्तराखंड पुलिस का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए ये क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट है। इसके साथ ही आपका और भी जो एग्ज़ाम है उत्तराखंड के उसके लिए भी इम्पॉर्टेंट रहने वाले हैं ये पॉइंट, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, तो सारे पॉइंट नोट डाउन जरूर कीजिएगा। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पहला पवार शासक जिसका धारशील अभिलेख प्राप्त हुआ। देखिए ऐसा पवार शासक कौन सा है जिसका धारशील अभिलेख प्राप्त हुआ है, ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका अनंतपाल, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब लागू की गई? उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था अठारह सौ चौहत्तर में लागू है, अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में इसको लागू किया गया है। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नरोत्तम दास को किस चंद शासक ने अपना वजीर बनाया था? देखिए नरोत्तम दास को चंद शासक त्रिमल चंद ने अपना वजीर बनाया था। अगला है आपका योगदा शाखा सत्संग आश्रम कहाँ स्थित है? तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं ना आयोग के द्वारा, सत्संग, बुग्याल, नदियाँ, इस इस तरीके के क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछे जा रहे हैं आजकल, ट्रेंडिंग में है। तो आपको यहाँ पे बताना है योगदा शाखा सत्संग आश्रम कहाँ स्थित है। तो ये स्थित है आपके द्वाराहाट में, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। पुराना नाम होता है द्वाराहाट का लखनपुर, पूछा जा सकता है ना, द्वाराहाट का प्राचीन नाम बताइए, तो इसका लखनपुर प्राचीन नाम है द्वाराहाट का, और इसे मंदिरों की नगरी कहा जाता है। इसके अलावा देखिए द्वाराहाट में एक गुफा है जिसका नाम है महावतार बाबाजी गुफा, महावतार बाबाजी गुफा, ये है आपके द्वाराहाट में। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रीठा मीठा साहिब को में सिखों के कौन से गुरु रुके थे? देखिए रीठा मीठा साहिब जो कि आपके चंपावत जिले में है, चंपावत जिले में है रीठा मीठा साहिब। यहाँ पे सिखों के गुरु गुरु नानक रुके हुए थे। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। देखिए गुरु नानक ने इस स्थान पर तपस्या भी की थी। यहाँ पे आपका रीठा मीठा साहिब जो है, यहाँ पे गुरु नानक ने तपस्या की थी। मीठा रीठा साहिब या रीठा मीठा साहिब जो भी है इसका नाम, इसका ये आपके लधिया व राटिया, लधिया व राटिया इन दो नदियों के संगम पर स्थित है। बताइए रीठा मीठा साहिब किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? ये क्वेश्चन बन सकता है ना, तो आपको नदियां भी पता होना चाहिए। यहाँ पे लधिया व राटिया दो नदियों का संगम होता है। कभी आपको जाने का मौका मिले तो बहुत सुंदर जगह है। यहाँ पे एक गुरुद्वारा भी है जिसका निर्माण हुआ था नाइनटीन सिक्सटी में, उन्नीस सौ साठ में यहाँ पे गुरुद्वारे का निर्माण हुआ था। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सर रैमजे कब से कब तक कुमाऊं के कमिश्नर रहे? तो देखिए सर रैमजे जो हैं ये कुमाऊं के कमिश्नर रहे थे अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ चौरासी ईस्वी तक। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ चौरासी तक। देखिए यानी आपके जो सर रैमजे हैं, हेनरी रैमजे, इन्होंने अट्ठाईस वर्षों तक अट्ठाईस वर्षों तक कमिश्नर के रूप में कार्य किया। हेनरी रैमजे कुमाऊं के सिक्स्थवें कमिश्नर थे, ये ध्यान दीजिएगा, सिक्स्थ नंबर के ये कमिश्नर थे। कुमाऊं में इन्हें रामजी साहब कहा जाता था और ये मूल रूप से कहाँ के निवासी थे? स्कॉटलैंड के, भारत के तो थे नहीं है, ये मूल रूप से थे स्कॉटलैंड के निवासी। ये ध्यान रखिएगा आप, इम्पोर्टेंट है आगामी एग्जाम के लिए। देखिए हेनरी रैमजे जो है ये चवालीस वर्षों तक विभिन्न पदों पर कार्यरत रहे। इन्होंने उत्तराखंड में कंजर्वेटर, एक पद होता था उत्तराखंड में कंजर्वेटर का, तो इन्होंने कंजर्वेटर के पद पर कार्य करते हुए ठेकेदारी, उस समय एक प्रथा होती थी ठेकेदारी प्रथा, तो इसको समाप्त कर दिया था। आपसे पूछा जा सकता है, बताइए किसने कंजर्वेटर के पद पर कार्य करते हुए ठेकेदारी प्रथा को समाप्त किया? ये हैं आपके हेनरी रैमजे। नोट डाउन कीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कल की वीडियो में आपको शायद साउंड क्लियर नहीं आ रही होगी, प्रॉब्लम आ रही होगी थोड़ा सा, इसलिए मैं आपके लिए दोबारा से ये वीडियो लेके आई हूँ, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला है आपका जहर औलिया का मेला कहाँ लगता है? जहर औलिया मेला लगता है आपके काशीपुर में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए काशीपुर को उज्जैनी नगरी भी कहा जाता है और पुराना नाम पूछा जाता है तो इसका पुराना नाम है गोविषाण। आप सभी को पता होगा गोविषाण इसका प्राचीन नाम है। देखिए काशीनाथ अधिकारी के द्वारा बसाया गया था काशीपुर नगर। काशीपुर जो है ये आपके ढेला नदी के तट पर स्थित है, ढेला नदी के तट पर बसा नगर है ये। अगला है आपका देखिए पंगोट और किलबरी बर्ड सेंचुरी किस जनपद में स्थित है?
तो आप सभी को पता ही चल गया होगा, पंगोट और किलबरी है आपके नैनीताल में। यहाँ पे बर्ड सेंचुरी बर्ड सेंचुरी है। यहाँ पे तरह तरह के जो बर्ड हैं ना, चिड़ियाएँ हैं, उनको देखा जा सकता है। बहुत सारे लोग आते हैं यहाँ पे बाहर से, विदेशी लोग यहाँ पे चिड़िया को देखने के लिए। अगर आपको मौका मिले तो आप भी जा सकते हैं। पंगोट और किलबरी यहाँ पे नैनीताल से आगे है, नैनीताल से हिमालय दर्शन वाले रोड पे, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं। देखिए नैनीताल में एक और हिमालयी बर्ड कंजर्वेशन बना है, चिड़िया को संरक्षित करने के लिए, बर्ड को रिजर्व करने के लिए यहाँ पे हिमालयी बर्ड कंजर्वेशन बना है। नैना देवी हिमालयी बर्ड कंजर्वेशन इनका इसका नाम है, जो कि आपके नैनीताल में बना है दो हज़ार पंद्रह में, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर छह सौ से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रामायण कालीन बाणासुर की राजधानी थी। रामायण कालीन बाणासुर की जो राजधानी थी ये थी आपके जोशीमठ में। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए जोशीमठ आपके कत्यूरी राजाओं की राजधानी थी, जिसका पुराना नाम था कार्तिकेयपुर। आपने नाम सुना होगा कार्तिकेयपुर। इसे शिव का ज्योतिर्लिंग स्थल भी कहा जाता है। जोशीमठ जो है ना, इसको कहा जाता है शिव का ज्योतिर्लिंग स्थल। अगला देखिएगा, कौडियाला स्थान जो गंगा नदी के तट पर स्थित है वह क्यों प्रसिद्ध है? देखिए कौडियाला स्थान है आपके गंगा नदी के तट पर और ये प्रसिद्ध है राफ्टिंग के लिए, रिवर राफ्टिंग होती है ना, उसके लिए प्रसिद्ध है। अगला देखिएगा, उत्तराखंड के तीसरे राज्यपाल कौन थे? उत्तराखंड के तीसरे राज्यपाल थे बी एल जोशी। ऑप्शन बीस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जहांगीर नामा में किस चंद शासक का उल्लेख मिलता है? जहांगीर नामा में उल्लेख मिलता है चंद शासक लक्ष्मी चंद का। देखिए मानोदय काव्य में लक्ष्मी चंद का नाम लक्ष्मण मिलता है, ये आप सभी को पता होगा। इसके अलावा देखिए लक्ष्मी चंद जो है ये सिक्स्थ छियालीसवां फोर्टी सिक्सवां चंद शासक था, छियालीसवां चंद शासक था ये, और इसको लखुली विराली उपनाम से जाना जाता था। क्यों जाना जाता था? देखिए लखुली विराली उपनाम इसको क्यों दिया गया था, ये भी क्वेश्चन बन सकता है ना। तो लखुली विराली उपनाम इसे इसलिए दिया गया था क्योंकि ये मुगलों के सामने भीगी बिल्ली बना रहता था। और देखिए जो लक्ष्मी चंद है इसका सेनापति था आपका गेंडा, ये ध्यान रखिएगा, गेंडा नाम था इसका।
लक्ष्मी चंद ने बागेश्वर में बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया, तो किया था लक्ष्मी चंद ने सोलह सौ दो ईस्वी में। बताइए सोलह सौ दो ईस्वी में बागेश्वर मंदिर का या बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने करवाया, तो ये कराया था लक्ष्मी चंद ने। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए। चंद शासनकाल में एक प्रसिद्ध कर था सीरती नामक कर, आपने नाम सुना होगा, प्रसिद्ध कर हुआ करता था ये चंद शासनकाल का सीरती कर। तो ये जो कर है ये लक्ष्मी चंद ने लगाया था। बताइए आपका चंद शासनकाल में सीरती नामक कर किस चंद शासक ने लगाया था, ये क्वेश्चन बन सकता है ना, तो आपको पता होना चाहिए। सीरती नामक कर लगाया था लक्ष्मी चंद ने। इसने एक और कर लगाया था, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि लक्ष्मी चंद ने सीरती के अलावा एक और कौन सा कर लगाया था। जल्दी से कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको कमेंट करना है। आप सभी के लिए इतनी मेहनत करके वीडियो देखिए दोबारा रिकॉर्ड करी मैंने आपके लिए ताकि आपको ठीक से समझ में आ जाए। तो आप सभी के लिए इतन, इतना कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा अपना सपोर्ट भी ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए और आपको शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शंकराचार्य ने केदारनाथ में अपना देह किस वर्ष त्यागा था? देखिए शंकराचार्य ने केदारनाथ में त्यागा था अपना देह, ये आप सभी को पता है। ये किस वर्ष त्यागा था अभी ये बताना है। देखिए तो देखिए ये वर्ष था आपका आठ सौ बीस ईस्वी में, आठ सौ बीस ईस्वी में इन्होंने अपना देह त्याग दिया था केदारनाथ में। देखिए केदारनाथ है आपका रुद्रप्रयाग में, आप सभी को पता है रुद्रप्रयाग जनपद में है केदारनाथ मंदिर। शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है जहाँ पर भगवान शिव के पिछले भाग की पूजा होती है। बताइए केदारनाथ में भगवान शिव के किस अंग की या किस भाग की पूजा होती है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है ना। तो यहाँ पे इनके पिछले भाग की पूजा की जाती है। देखिए केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार भी कराया था आदि गुरु शंकराचार्य ने। और केदारनाथ मंदिर जो है ये आपके किस शैली में निर्मित है, ये क्वेश्चन भी बन सकता है, तो आपको पता होना चाहिए ये निर्मित है कत्यूरी शैली में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनमत पंथ किसने चलाया था? देखिए मनमत पंथ चलाया था मौलाराम ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मौलाराम गढ़वाली शैली के एक प्रसिद्ध चित्रकार थे, आप सभी को पता है। मनमत सागर मौलाराम का एक आध्यात्मिक ग्रंथ है, आध्यात्मिक इनका एक मनमत सागर जो है आध्यात्मिक ग्रंथ है। राजवंश मौलाराम की ब्रिज भाषा की सर्वश्रेष्ठ रचना है, ये ध्यान रखिएगा। और गढ़ गीता संग्राम नाटक भी मौलाराम की ही रचना है। इसके अलावा देखिए इनका एक विश्व प्रसिद्ध चित्र है, ये कौन सा है ये बताना है आपको। देखिए मौलाराम का विश्व प्रसिद्ध चित्र है राधा कृष्ण मिलन चित्र, ये ध्यान रखिएगा। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, lonely furrows of the borderland पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए lonely furrows of the borderland पुस्तक के लेखक हैं कल्याण सिंह पांगती। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उरेडा का मुख्यालय है, उरेडा का मुख्यालय स्थित है आपके देहरादून में। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर था इसका। Uttarakhand renewable energy development agency, ये इसका पूरा नाम हो गया यूरेडा का। कभी पूछा जा सकता है कि उरेडा का पूरा नाम बताइए, तो Uttarakhand renewable energy development agency, ये याद जरूर रखिएगा। देखिए उरेडा की स्थापना होती है दो हज़ार एक में और देखिए उरेडा दो मेगावाट जल विद्युत परियोजनाओं तक निर्माण कार्य कर सकता है तथा ये ग्रामीण घराट, आपने नाम सुना होगा ना, गांव में पहले घराट हुआ करते थे, तो ग्रामीण घराट जो होते थे उन्हें अपग्रेड करने का काम करता है आपका उरेडा। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य योजना आयोग का गठन किस वर्ष किया गया है? देखिए राज्य योजना आयोग, एक क्वेश्चन एक कोई हमारे व्यूअर हैं ये पूछ रहे थे कि मैम राज्य योजना आयोग तो इक्कीस सॉरी इकतीस मार्च को होता है। तो देखिए मैं मैंने आपका ये क्वेश्चन सर्च किया है बहुत जगह, मैंने काफ़ी वो करी, तो इसका आंसर मुझे इक्कीस मार्च ही लगा। तो देखिए यहाँ पे इक्कीस मार्च आपका ठीक आंसर होगा। अगर आपको फिर भी कंफ्यूजन होता है तो आप देख लीजिए, दो चार बुक्स और देख लीजिए, वहाँ पे आपका राज्य योजना आयोग का गठन किस वर्ष किया गया है ये आपको पता चल जाएगा। तो मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर है इक्कीस मार्च दो हज़ार एक। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है इसका। और देखिए राज्य योजना आयोग का जो गठन है ये देहरादून में किया गया था, देहरादून में इसका गठन किया गया है इक्कीस मार्च दो हज़ार एक को। अगला देखिएगा, पुरुष साक्षरता के क्रम में चमोली कौन से क्रम में है? देखिए पुरुष साक्षरता के क्रम में चमोली कौन से क्रम में है ये बताना है, दूसरे क्रम में है। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, अनवा किसकी सहायक नदी है? अनवा सहायक नदी है सरस्वती नदी की। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। गाइज आपको वीडियो कैसी लग रही है, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना है। अगर आपको कोई भी अगर क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो रहा है आप कमेंट कीजिएगा, आपका कमेंट का आंसर दिया जाएगा, यहाँ पे आपका आपकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉन मार्गरेट लेगी जिनकी मृत्यु चार जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को हुई थी, कब्र कहाँ है इनकी ये बताना है। देखिए इनकी मृत्यु भी दे दी है यहाँ पे क्वेश्चन में। इसी तरीके से जो आयोग है ना वो डीप क्वेश्चन पूछता है।
पहले तो ट्रेंड था कि आयोग जो है ये पूछ लेता था कि बताइए जॉन मार्गरेट लेडी कब पहुंची कब पहुंची। अब ये देखिए कब्र पूछ लिया है यहाँ पे। तो इसी तरीके के जो क्वेश्चन है ये डीप स्टडी करने का यही फ़ायदा होता है। अगर आपके सामने कोई भी क्वेश्चन रखा है तो आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे आपको समझाया जाता है इसलिए तो, वरना तो आप खुद भी तो पढ़ सकते थे ना इसको। समझाने का यही तरीका है कि आपको अच्छे से यहाँ पे समझ में आ जाए। अगर आपको याद होगा कि हाँ मैम ने उस टाइम पे ये कहा था, अगर ध्यान में होगा तो आप सॉल्व कर सकते हैं ना उसको। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसलिए वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा एंड तक। आपको ये जो प्रैक्टिस सेट है ये आपके आयोग के बेस्ड पर बनाए गए हैं, तो आप इसको देख सकते हैं। पर संडे आपको दे दिया जाता है, सुबह दस बजे संडे के दिन इसकी पी डी एफ आपको शेयर की जाती है टेलीग्राम ग्रुप पर। आप वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, खुद एनालिसिस कीजिए, पहले इसको खुद सॉल्व कीजिएगा कि आपको इसमें से कितने आ रहे हैं, और उसके बाद इसकी सॉल्यूशन वीडियो देखिएगा रात आठ बजे आपको इसका सॉल्यूशन वीडियो भी हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो देखिए सॉल्यूशन वीडियो प्रोवाइड कराने का क्या वो है, हम इसका सीधे सीधे आंसर भी बता सकते थे, लेकिन देखिए इसको डिटेल में समझाने का यही मतलब है कि आपके सामने अगर कोई भी क्वेश्चन रखा है तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए, जॉन मार्गरेट लेगी की मृत्यु हुई थी चार जुलाई नाइनटीन थर्टी नाइन को। ये तो पता चल गया हमको इनकी मृत्यु हुई थी नाइनटीन थर्टी नाइन में, लेकिन इनकी कब्र कहाँ है ये बताना है। इनकी कब्र है फूलों की घाटी में। देखिए फूलों की घाटी में, अब देखिए रिलेट कीजिए क्वेश्चन को, फूलों की घाटी में आई थी जॉन मार्गरेट लेगी जो है, ये तो आपकी थी ना लंदन की थी, तो ये आई थी फूलों की घाटी में। क्या काय के लिए आई थी ये भी तो आपको पता होना चाहिए। ये फूलों की प्रजातियों का अध्ययन करने आई थी। कब आई थी? नाइनटीन थर्टी नाइन में। नाइनटीन थर्टी नाइन में लंदन से मार्गरेट लेगी जो है ये फूलों की प्रजातियों का अध्ययन करने आई थी फूलों की घाटी में। तो यहीं पे इनकी मृत्यु हो गई थी और इनकी कब्र भी यहीं पर बना दी गई है, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से अगर रिलेट करके आप पढ़ेंगे तो आपकी डीप स्टडी जो है इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब बात करते हैं फूलों की घाटी की। फूलों की घाटी जो है ये ये उद्यान नर एवं गंधमादन पर्वतों के मध्य स्थित है और सतासी दशमलव पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला है। देखिए उन्नीस सौ बयासी इसमें इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया।
महाकवि कालिदास ने मेघदूत में फूलों की घाटी को अलका कहा था। ये सारे पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं, तभी जाके आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगला देखिएगा, रम्माण उत्सव निम्नलिखित में से किस गांव में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है? रम्माण उत्सव सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है आपके सलूड़ गांव में। देखिए रम्माण उत्सव जो है ये चमोली जनपद में लगता है। जनपद पूछ लिया जाए तो आपका हो जाएगा राइट आंसर चमोली जनपद। वहाँ पे चमोली में राइट कीजिएगा। चमोली जनपद के जोशीमठ, अगर ब्लॉक पूछा जाता है तो जोशीमठ है और गांव है इसका सलूट गांव। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। और ये जो मेला है रम्माण उत्सव है, ये अप्रैल माह में लगता है। रम्माण उत्सव को एक व्यक्ति थे कुशल सिंह भंडारी, आपने नाम सुना होगा कुशल सिंह भंडारी, इन्होंने रम्माण उत्सव को विश्व प्रसिद्धि दिलाई थी। ये ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा देखिए दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को रम्माण उत्सव को यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया है। तो देखिए विश्व धरोहर है ये उत्तराखंड राज्य की, आपको हमारे जो विश्व धरोहर है उत्तराखंड राज्य के, ये आपको पता होने चाहिए ना। तो रम्माण उत्सव भी एक विश्व धरोहर की कैटेगरी में शामिल है। कब किया गया ये आप देख लीजिए, दो अक्टूबर नाइनटीन टू थाउजेंड नाइन को। अगला देखिएगा, केदारनाथ की ऊंचाई बतानी है। देखिए केदारनाथ मंदिर कहाँ पे है ये तो आपको पता चल गया, लेकिन इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई है तीन हज़ार पाँच सौ चौरासी मीटर। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है इसका। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा बुग्याल रुद्रप्रयाग में नहीं है? इनमें से रुद्रप्रयाग जनपद में नहीं है मानिक बुग्याल। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। मानिक बुग्याल है आपके उत्तरकाशी में, ये भी नोट कर लीजिए, उत्तरकाशी जनपद में स्थित है आपका मानिक बुग्याल। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गढ़वाल का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? गढ़वाल का स्विट्जरलैंड कहा जाता है चोपता बुग्याल को। चोपता बुग्याल जो कि आपके हैं रुद्रप्रयाग जनपद में। देखिए बहुत सुंदर बुग्याल है ये चोपता बुग्याल, जिस जिसके कारण इसको गढ़वाल का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। अगला देखिएगा, देश में क्लस्टर के रूप में चुना गया पहला शहर कौन सा था? तो देखिए देश में क्लस्टर के रूप में चुना गया पहला शहर था काशीपुर शहर। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भालू डैम जिसे स्वर्ण ताल भी कहा जाता है का निर्माण किस वर्ष हुआ? भालू डैम को कहा जाता है स्वर्णलता ताल और इसका निर्माण हुआ था वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में, नाइनटीन थर्टी फाइव में। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में ऐतिहासिक जेल की स्थापना किस वर्ष हुई? देखिए ऐतिहासिक जेल की स्थापना हुई थी अल्मोड़ा में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, कुमाऊं का खजुराहो किस किसे कहा जाता है? आप सभी को पता होगा ना, कुमाऊं का, जिन लोगों को आ रहा होगा आपने राइट आंसर लगाया होगा इसका। कुमाऊं का खजुराहो कहा जाता है द्वारा हाट को। यहाँ पे बहुत सारा मंदिर समूह है द्वारा हाट में, जो कि आपके अल्मोड़ा जनपद में द्वारा हाट है, अल्मोड़ा जनपद में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गब्यूडी गुफा कहाँ स्थित है? गब्यूडी गुफा स्थित है आपके देवीधुरा में। ये ध्यान रखिएगा, इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं ना, गब्यूडी गुफा, ग्लेशियर और ताल, झील, इस तरीके के जो क्वेश्चन है ये आयोग द्वारा आजकल ट्रेंडिंग में है। इस तरीके के क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो इस तरीके का बनता ही है। तो देखिए आपका गब्यूडी गुफा है देवी धुरा में। यहाँ पे एक और प्रसिद्ध मंदिर है, आपने नाम सुना होगा, बाराही देवी का मंदिर। तो ये है आपके देवी धुरा में। देवी धुरा किस जिले में आता है? ये चंपावत जिले के अंतर्गत आता है। और देखिए यहाँ पे रक्षाबंधन के अवसर पर पाषाण युद्ध खेला जाता है, यानी यहाँ पे बगवाल मेले का आयोजन किया जाता है। तो आपको ये भी पता चल गया कि बगवाल मेला किस दिन लगता है और कहाँ पे लगता है। तो सारे पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। अगला है आपका ट्रॉपिकल वन कहाँ पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल वन ये पाए जाते हैं आपके भूमध्य रेखा के पास। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे कम उत्पादन पारितंत्र होता है। सबसे कम उत्पादक पारितंत्र होता है गहरे स्थान। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसका पिरामिड उल्टा नहीं हो सकता? देखिए ऊर्जा का जो पिरामिड होता है ये कभी उल्टा नहीं हो सकता है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला है, यामा काव्य के रचयिता कौन है? देखिए यामा रचना आपने बहुत बार सुना होगा, यामा काव्य ये रचयिता है इसके महादेवी वर्मा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए यामा रचना के लिए इनको एक पुरस्कार भी मिला था, ये आपको बताना है कौन सा पुरस्कार इन्हें मिला। तो देखिए यामा रचना के लिए इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, एक ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला है। कब मिला ये भी क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिएगा। नाइनटीन एटी टू में इन्हें यामा रचना के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखिए नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया महादेवी वर्मा को, और नाइनटीन एटी एट में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो काफ़ी पुरस्कार और सम्मान भी इन्हें मिले हुए हैं, ये ध्यान रखिएगा कौन कौन से पुरस्कार सम्मान दिए गए हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके। देखिए महादेवी वर्मा का जन्म हुआ है छब्बीस मार्च उन्नीस सौ सात ईस्वी को फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में यहाँ पे इनका जन्म हुआ। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे लंबी है? तो देखिए एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है ये विश्व में सबसे लंबी है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस काल पर आधारित है? भारत का राष्ट्रीय पंचांग आधारित है शक काल पर। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिएगा, एग मार्क किसके मानक की गारंटी है? एग मार्क जो है ये गुणवत्ता प्योरिटी के मानक की गारंटी। देखिए जो भी आपके प्रोडक्ट होता है उसमें एग मार्क का जो साइन होता है ये आपके प्योरिटी को इसकी गारंटी देता है। अगला देखिएगा, सूचनाओं का वह समूह जो एक कंप्यूटर को निर्देश करता है क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है प्रोग्राम। आपको गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिएगा और आपको कमेंट करना है कि आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। और जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे YouTube channel study with aim को। अगला देखिए, रेल किसके शासनकाल में चलाई गई? देखिए रेल जो है ये चलाई गई थी लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। लॉर्ड डलहौजी जो है ये भारत में ब्रिटिश राज्य का गवर्नर जनरल था। भारत में रेलवे की जो नींव थी ये भी डाली थी आपके लॉर्ड डलहौजी ने, ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, भारत विभाजन की योजना का प्रारूप किससे संबंधित है? भारत विभाजन की योजना का जो प्रारूप है ना ये संबंधित है माउंटबेटन योजना से। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। भारत विभाजन की बात यहाँ पे आएगी तो ये योजना हो जाएगी आपकी माउंटबेटन योजना। देखिए माउंटबेटन योजना तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। आपने नाम तो सुना होगा ना, लॉर्ड माउंटबेटन, तो इन्होंने ये प्रस्तुत की थी योजना। देखिए यही योजना माउंटबेटन योजना जो है ये भारत के जनसाधारण लोगों में मन बेटन मन सॉरी मन बाटन, भारत के जो जनसाधारण लोग हैं इसको मन बाटन योजना के नाम से जाना करते थे। ये मन बाटन योजना के नाम से प्रसिद्ध हुई जनसाधारण लोगों में भारत के। इस योजना के अनुसार भारत और पाकिस्तान में विभाजन किया जाना था, तो ये ध्यान रखिएगा, विभाजन से जो संबंधित योजना हो जाएगी ये हो जाएगी आपके माउंटबेटन योजना। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का पहला इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? भारत का पहला इस्पात जो कारखाना है ये आपका बोकारो में स्थापित किया गया था। बोकारो जो कि आपके झारखंड झारखंड राज्य में स्थित है ना, ये आपको ध्यान में रखना है। बोकारो शहर अपने सरकारी क्षेत्र के इस्पात उद्योग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और इसको जाना जाता है स्टील सिटी नाम से।
स्टील सिटी नाम से जाना जाता है इसको। बोकारो आपके छोटा नागपुर पठार में स्थित है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, अलीगढ़ आंदोलन किसने चलाया था? अलीगढ़ आंदोलन चलाया था सैयद अहमद खान ने। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे भेज सकता है? लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है ये अपना त्याग पत्र भेज सकता है लोकसभा के उपाध्यक्ष को। नेक्स्ट देखिएगा, भूमि सुधार का विषय किससे संबंधित है? भूमि सुधार का विषय संबंधित है राज्य सूची से। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। अगला देखिएगा, राज्य भाषा, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ था, राज्य भाषा नहीं होता है यहाँ पे, राज्यसभा होना चाहिए। राज्यसभा कम कब भंग होती है बताना है, तो राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता, राज्यसभा कभी भंग नहीं की जा सकती। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर था। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पुलिकेशिन द्वितीय की एल ऐहोल प्रशस्ति का लेखक कौन है? पुलिकेशिन द्वितीय की ऐहोल प्रशस्ति का जो लेखक था ये था आपका बिल्हण। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, काकोरी षड्यंत्र का, कांड का प्रमुख व्यक्ति कौन था? काकोरी षड्यंत्र, काकोरी कांड सबने नाम सुना होगा ना, तो इसका जो प्रमुख व्यक्ति था ये था राम प्रसाद बिस्मिल। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, इटली की राजधानी है, इटली की राजधानी है रोम। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंपारण सत्याग्रह का संबंध किससे था? चंपारण सत्याग्रह इसका संबंध था नील से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुद्रास्फीति में कौन सा वर्ग लाभ में रहता है? मुद्रास्फीति में लाभ में रहने वाला वर्ग है व्यापारी वर्ग। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। अगला देखिएगा, हाथी गुम्फा अभिलेख में किसकी उपलब्धियों का विवरण है? हाथी गुम्फा अभिलेख में खारवेल के उपलब्धियों का विवरण है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। अगला देखिएगा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श घोषित करता है? देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। अगला है आपका, सजातीय उत्पाद का एक लक्षण है। सजातीय उत्पाद का एक लक्षण है पूर्ण बाजार का। सजातीय उत्पाद एक लक्षण है पूर्ण बाजार का। अगला है, राज्य सरकार के विधिक सलाहकार को कहते हैं। राज्य सरकार के विधिक सलाहकार को कहा जाता है एडवोकेट जनरल। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है आपका। अगला देखिएगा, लोकसभा के शून्यकाल की अधिकतम अवधि होती है। लोकसभा के शून्यकाल की अधिकतम अवधि होती है एक घंटा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिएगा, पल्लवों की राजधानी थी। पल्लवों की राजधानी थी आपके कांची में। ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अगला देखिएगा, भारत निम्नलिखित में से किस गोलार्ध में स्थित है? ये आपको बताना है कि भारत किस गोलार्ध में स्थित है। आपको पता होगा उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है भारत। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंहभूम किसके लिए प्रसिद्ध है? सिंहभूम जो कि आपके झारखंड में है, ये ध्यान रखिएगा, झारखंड राज्य में स्थित है सिंहभूम। राज झारखंड राज्य का एक जिला है ये और इसका मुख्यालय है चाईबासा में। तो आपको बताना है सिंहभूम किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है लोहा के लिए। अगला देखिएगा, फियोर्ड तटों का देश कहलाता है। फियोर्ड तटों का देश ये कहलाता है आपके नॉर्वे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, लॉग हॉल नेटवर्क किसे कहा जाता है? लॉग हॉल नेटवर्क ये कहा जाता है वैन को। अगला देखिएगा, सत्यशोधक समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सत्यशोधक समाज इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ तिहत्तर में, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए सत्यशोधक समाज चौबीस सितंबर अठारह सौ तिहत्तर, कभी कभी डेट भी पूछ लिया जाता था तो ये डेट ध्यान रख लीजिएगा। चौबीस सितंबर अठारह सौ तिहत्तर में ज्योतिबा फुले, आपने नाम सुना होगा ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले के द्वारा सत्यशोधक समाज चौबीस सितंबर अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी को स्थापित एक पंथ है। इनके द्वारा स्थापित एक पंथ है आपका सत्यशोधक समाज, और इसका मुख्य उद्देश्य था शूद्र एवं अस्पृश्य जाति के लोगों को विमुक्त करना। ये आपको ध्यान में रखना है। ये जो पंथ है ये एक छोटे समूह से शुरू हुआ था और इसका मुख्य उद्देश्य था शूद्र एवं अस्पृश्य जाति के लोगों को विमुक्त करना। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कितनी बार की गई है? देखिए अब तक राष्ट्रीय आपातकाल की जो उद्घोषणा है ये तीन बार की गई है। पहली बार कब किया गया ये ध्यान दीजिएगा, पहली बार किया गया था छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में, दूसरी बार किया गया था तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में और तीसरी बार किया गया था पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो ये तीनों जो ईयर हैं, डेट एंड ईयर, आप ये याद रखिएगा, आपसे यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो नोट डाउन कर लिया होगा आप सभी लोगों ने इसको। अगला देखिएगा, निम्न में से रीड का अर्थ को प्रस्तुत करता है। तो देखिए रीड के अर्थ को प्रस्तुत करता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखिए, जल जीवन मिशन के तहत किस वर्ष तक हर घर में नल द्वारा पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है दो हज़ार चौबीस। अगला देखिएगा, छप्पन आदमी एक कार्य को चौबीस दिन में पूरा करते हैं, उसी कार्य को आठ दिन में कितने आदमी पूरा करेंगे? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था थर्टी टू। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर था। आप सभी को इसका सॉल्यूशन वीडियो शायद नहीं चाहिए, आपने किसी ने भी कमेंट नहीं किया कि इसका सॉल्यूशन वीडियो टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दो।
आप कमेंट करेंगे तभी इसका सोल्यूशन वीडियो आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सौ सॉरी एक हज़ार दो सौ चौंतीस अनुपात चार हज़ार एक सौ बत्तीस समानुपात पाँच हज़ार छः सौ अठहत्तर अनुपात कितना? तो इसका करेक्ट जो आंसर है ये हो जाएगा आपका आठ हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, दो किलोमीटर पाँच मीटर के बराबर है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कैंची कपड़ा, इसका राइट आंसर था उस्तरा दाढ़ी। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है वन महोत्सव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? वन महोत्सव ये संबंधित है वृक्षारोपण से। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, यहाँ पे वृक्षारोपण होगा। अगला देखिएगा नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? तो आपको पता होगा महापौर नगर निगम का अध्यक्ष होता है। अगला देखिएगा वर्तमान समय में भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? वर्तमान समय में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है भारतीय संविधान में। अगला देखिएगा भारत में कितने पारिस्थितिक हॉट स्पॉट हैं? तो देखिए पारिस्थितिक हॉट स्पॉट की बात हो रही है यहाँ पे, तो भारत में चार पारिस्थितिक हॉट स्पॉट हैं। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से किस ग्रंथ किस ग्रंथि में पित्त उत्पादित होता है? देखिए पित्त का उत्पादन होता है आपके लीवर में यानी यकृत ग्लैंड में। अगला देखिएगा निम्नलिखित में से किस ग्रह का घूर्णन अक्ष अत्यधिक झुका हुआ है? तो देखिए घूर्णन अक्ष अत्यधिक झुका हुआ है अरुण का। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारी YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।